हाय फ्रेंड्स, मैं उपेंद्र कुमार पांडे, आप देख रहे हैं PANDIT UPENDRA STUDY CLASSES में। गाइस, मैं जैसा कि आप लोग को IMED के चैप्टर 5 यानी industrial management and entrepreneurship development के चैप्टर 5 के कुछ टॉपिक आपको नेक्स्ट क्लासेस में मैंने बात किया था, जैसा कि आप लोग को नेतृत्व Leadership क्या होता है और motivation क्या होता है, इन दोनों टॉपिक के बारे में पूरे स्टेप बाय स्टेप डिस्कशन किया था। आज मैं बात करने वाला हूं जो important of motivation होता है, जी मैंने कह-, कहने का मतलब है जो प्रोत्साहन होता है उसका क्या महत्व होता है, वो किस लिए किया जाता है, इनके बारे में पूरा स्टेप बाय स्टेप डिस्कशन करने वाले हैं। तो यहाँ पे वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो लास्ट तक देखना तभी आप लोग को समझ में आएगा। चलिए, मैं जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रही हैं, पहला टॉपिक आता है important of motivation. मीन्स कहने का मतलब है जो प्रोत्साहन का महत्व क्या होता है, इनके बारे में हम देखेंगे। तो इनको डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे तो डिफिनीशन हमारा क्या कहता है कि प्रोत्साहन कार्य की प्रगति के लगाव उत्पन्न करने। मीन्स कहने का मतलब है जो प्रोत्साहन motivation होता है वो क्या होता है, प्रति कार्य के प्रति लगाव उत्पन्न करने, उत्साही बनाने, पहल करने, ईमानदारी तथा इच्छा शक्ति जागृत करने के लिए आवश्यक होता है। मीन्स कहने का मतलब है कि motivation की महत्व क्यों पड़ी, तो हम बात किया जाए कि जब कोई व्यक्ति अगर किसी कार्य को कर रहा होगा, कर, करता है या फिर करने के लिए सोचता है, तो उसमें किसी ना व्यक्ति के द्वारा कुछ ना कुछ ऐसे मोटिवेट कर देना उस व्यक्ति को कि वो कार्य अगर आज नहीं कल करना है, कल नहीं परसों करना है, तो अगर इस प्रकार से वो व्यक्ति कर, कर भी रहा है तो उनको इस प्रकार से motivation करना कि वो जो सोच रहा है कि कल करेंगे वो कल वाला काम आज ही रिपीट कर ले, मीन्स कहने का मतलब पूर्ण कर ले, ठीक है। तो उनको जागृत करना, ठीक है, कहने का मतलब है। और कार्य के प्रति उत्साही बनाना और कार्य के प्रति लगाव बनाना, तो इन सभी चीज़ों को इम्पोर्टेंट मीन्स कहने का मतलब है इन सभी चीज़ों को जागृत करने के लिए हम क्या करते हैं, motivation को इम्पोर्टेंट दिया गया। मीन्स कहने का मतलब है जो प्रोत्साहन का महत्व दिया गया, ठीक है। ये विभिन्न प्रकार के होते हैं, ये देखेंगे। पहला आता है आपका तो इच्छा का कार्य जागृत करना। मीन्स कहने का मतलब है अगर किसी व्यक्ति के द्वारा कोई भी कार्य करने की इच्छा उत्पन्न होती है तो उसी कार्य को अगर किसी व्यक्ति के द्वारा अगर मोटिवेट कर दिया जाए उस व्यक्ति को जिसने ये काम, मतलब कहने का मतलब है इसके बारे में कार्य करने के बारे में सोचा, तो उस कार्य को कहने का मतलब है कि ज़्यादा से ज़्यादा और सावधानी पूर्वक और कम से कम समय में वो समय कार्य पूर्ण हो सकता है, अगर किसी कोई ना व्यक्ति उसे motivation कर दिया जाए। मीन्स कहने का मतलब मोटिवेट कर दे, ठीक है। नेक्स्ट बात किया जाए उत्पादन के कारकों को सही उपयोग करता है। मीन्स कहने का मतलब जो भी उसमें, अ, प्रयोग किए जाते हैं, रॉ मटेरियल्स हो गए, ठीक है, वो भी पार्ट हो गए, मशीनरी हो गया, तो उन पार्टों को एक बार पहले चेक करता है और चेक करने के बाद पूर्ण जो कार्य होता है उनको सही ढंग से करने के लिए वो सोचता है, ठीक है।
नेक्स्ट बात किया जाए, कर्मचारी का फेर बदल में कमी होता है। मीन्स कहने का मतलब जो इसका इधर उधर कार्य करते रहते हैं, इधर उधर घूमते रहते हैं, तो वो केवल अगर किसी ने व्यक्ति द्वारा मोटिवेट कर दिया जाए तो केवल अपने कार्य पर ही फोकस करेंगे, ठीक है। तो इनको महत्व दिया गया। नेक्स्ट बात किया गया, समन्वयन का आधार होता है। मीन्स कहने का मतलब है एक समान सभी जो श्रमिक होते हैं कार्य करते हैं वो समान रूप से अपने अपने कार्य को, अपने अपने दायित्व को निभाते रहेंगे अगर कोई किसी के द्वारा मोटिवेट कर दिया जाए, ठीक है। नेक्स्ट बात किया जाए, उत्पादन और उत्पादकता में वृद्धि होती है। मीन्स कहने का मतलब है अगर किसी भी कार्य को अगर श्रमिक लोग ज़्यादा से ज़्यादा कार्य करने की रुचि उत्पन्न करेंगे तो जाहिर की बात है कि आपका जो प्रोडक्ट होगा सही बनेगा और ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट की तैयारी भी बनेगी। अब बात किया जाए, जैसा कि आप लोग को एक एग्जांपल ले लिया जाए, अगर किसी घर में अगर दो व्यक्ति हैं, ठीक है, तो वहीं क्या करना है, मतलब दोनों व्यक्तियों को एक ही काम को आधे आधे पार्टों में करना है। तो कहने का मतलब है इनको भैया को मोटिवेट कर दीजिए और इनको अलग मोटिवेट कर दीजिए। अगर जो भी इन दोनों को, दोनों में से अगर कोई भी कार्य को जल्दी से समाप्त कर देता है तो आपको ये पाँच सौ रुपये दिया जाएगा। मीन्स कहने का मतलब है इस प्रकार से मोटिवेट कर दिया जाए कि वो कार्य करने के लिए खुद न खुद जागृत हो जाए, तो वही क्या कहलाता है आपका, इसी के लिए जो प्रोत्साहन का महत्व दिया गया, motivation और इम्पोर्टेंस ऑफ motivation किया गया। नेक्स्ट बात किया जाएगा तो प्रोत्साहन के वर्गीकरण, मीन्स कहने का मतलब है जो क्लासिफिकेशन ऑफ motivation होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, इनके बारे में हम देखेंगे। जैसा कि आप लोग को यहाँ पे आगे टॉपिक आता है प्रोत्साहन का वर्गीकरण, मीन्स क्लासिफिकेशन ऑफ motivation, और इसका दो प्रकार से वर्गीकरण किया गया। एक क्या आता है आपका, एक आंतरिक आ जाता है और एक सकारात्मक या नकारात्मक प्रेरणा के अंतर्गत आता है। मीन्स कहने का मतलब एक आंतरिक या बाह्य motivation आता है या फिर सकारात्मक या नकारात्मक के अंतर्गत आता है। इनको पहले डिफिनीशन देखेंगे। पहली वाली टॉपिक आता है आंतरिक तथा बाह्य प्रेरणा, मीन्स कहने का मतलब है internal, internal and external motivation क्या होता है। इनको डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे तो डिफिनीशन हमारा क्या कहता है कि आंतरिक प्रेरणा मनुष्य के अंदर उत्पन्न होती है, अर्थात अपने लक्ष्य और प्रसिद्धि पाना चाहता है। बाह्य प्रेरणा वेतन, भत्ते और पुरस्कार, प्रशंसा, पद अधिकार आदि को प्राप्त करता है। मीन्स कहने का मतलब है अगर कोई भी कार्य, कोई भी श्रमिक कब मोटिवेट, कब प्रोत्साहन में आएगा, मतलब कब खुश होगा, इंटरनल में आ जाता। मीन्स कहने का मतलब है आंतरिक प्रेरणा के अंतर्गत वो क्या होता है आपका, किसी न किसी वो लक्ष्य की प्राप्ति करने के लिए वो कार्य कर रहा है। कंपनी में अगर आप काम कर रहे हैं तो क्यों काम कर रहे हैं, अपना जीवन यापन करने के लिए, एक सुंदर घर बनाने के लिए, ठीक है। तो इसी ने मतलब किसी न किसी उद्देश्य से, किसी न किसी लक्ष्य प्राप्त करने के लिए काम कर रहे हैं। तो ये किसके अंतर्गत आता है आपका, आंतरिक प्रेरणा। मीन्स कहने का मतलब आंतरिक प्रेरणा के अंतर्गत आ जाता है। अब बाह्य प्रेरणा किसके अंतर्गत आता है, तो जैसा कि आप लोग को कंपनी में कार्य कर रहे हैं, ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वेतन होना चाहिए, ठीक है, अगर कोई भी कोई भी फेस्टिवल आ जाए तो उसमें कुछ ना कुछ हमें प्रोत्साहन मिलना चाहिए, ठीक है। तो ये सब किसके अंतर्गत आते हैं, बाह्य प्रेरणा के अंतर्गत आते हैं, मतलब external motivation के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो यही क्या होता है कि आप लोग का जो एक्सटर्नल और इंटरनल होता है, इन्हीं के आधार पर इसका motivation का वर्गीकरण किया गया, ठीक है। बात किया जाए नेक्स्ट वाला, तो नेक्स्ट कहते हैं आपका सकारात्मक या नकारात्मक प्रेरणा। अब ये क्या होता है, यानी positive and negative motivation क्या होता है, इनको देखेंगे तो इनको डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे। डिफिनीशन हमारा क्या कहता है कि संतुष्ट व्यक्ति की सोच सदैव सकारात्मक होती है। मीन्स कहने का मतलब है कि अगर कोई भी फैक्ट्री में कोई भी श्रमिक कार्य कर रहे हैं, वो पूर्ण रूप से संतुष्ट होगा कंपनी के लिए, यानी सही वेतन भी मिल रहा होगा, सही बहाल से उसे देखभाल भी की जा रही हो सारे श्रमिक की, और सारी सूचनाएं अगर कोई भी उपलब्धियां यानी कहने का मतलब कमियां उत्पन्न होती हैं तो वो प्रबंधक तक जाता है, तो उनको तुरंत से तुरंत मतलब कहने का मतलब बर्ताव किया जाता है, कहने का मतलब है उन्हें पूर्ण हाजिर किया जाता है। तो ऐसे मतलब श्रमिक क्या होगा आपका प्रोत्साहन, मतलब सकारात्मक सोच सोचेगा कि हाँ भाई हम इतना कार्य कर रहे हैं, अगर जितना कार्य नहीं हो पा रहा है तो हम हम श्रमिक से उसमें दूसरे व्यक्ति से बता रहे हैं तो वो कार्य क्या होता है आपका कंप्लीट किया जा रहा है। तो जो श्रमिक होगा वो सकारात्मक मतलब पॉजिटिव मोटिवेट होगा। मीन्स कहने का मतलब है अगर कोई भी कार्य कर रहे हैं तो उसे और ज़्यादा कार्य कराने के लिए मोटिवेट करेगा, कहने का मतलब है वही है क्या होता है आपका, ये सकारात्मक motivation के अंतर्गत आती हैं। नेक्स्ट बात किया जाए आगे कहता है कि संतुष्ट व्यक्ति के पास पास अच्छा पद, अच्छा वेतन, अच्छा अधिकार व जिम्मेदारी होना चाहिए। मीन्स कहने का मतलब है जो पॉजिटिव motivation होता है वो कैसा कब माना जाएगा आपका, उसका अच्छा वेतन होना चाहिए, अच्छे पद पर होना चाहिए। तो ये सब किसके अंतर्गत आते हैं आपका, positive motivation के अंतर्गत आती हैं। नेक्स्ट बात किया जाए आपका नकारात्मक यानी negative motivation क्या होता है, इनको देखेंगे। असंतुष्ट व्यक्ति की सोच सदैव नकारात्मक होती है। मीन्स कहने का मतलब अगर कोई श्रमिक असंतुष्ट रहेगा, उसको कम वेतन दिया जाए, ठीक है, उन्हें सही रूप से देखभाल ना किया जाए, तो ये क्या होता है, असंतुष्ट ही रहेंगे, ठीक है, जो कार्य कर रहे हैं उनमें रुचि नहीं उत्पन्न होगी, ठीक है। बात किया जाए ये किन कारणों से उत्पन्न होती है, तो उसे वेतन या नौकरी खा खोने का डर हो गया, या फिर पदोन्नत हो गया, या फिर वेतन कम होने का, या फिर कुछ भी भय होने का। मीन्स कहने का मतलब उनको हटा भी दिया जा सकता है, वेतन भी कम दिया जा सकता है। तो इनके कारण क्या होता है, जो श्रमिक होता है उसके नकारात्मक यानी कहने का मतलब है negative motivation उत्पन्न होता है। I hope guys यहाँ पे आप लोग को जो प्रोत्साहन का वर्गीकरण क्या होता है इनके बारे में दोनों एकदम इजी ढंग से समझ में आ गया होगा।
बात किया जाए आपको एक बार मैं फिर से रिपीट करना चाहता हूँ, यहाँ पे सकारात्मक और नकारात्मक मीन्स कहने का मतलब है कि अगर कोई भी श्रमिक अपने कार्यों के लिए यानी कहने का मतलब अपने पद का अच्छा वेतन प्राप्त हो तो वो क्या होता है, कंपनी के रिलेटेड आप सकारात्मक यानी positive motivation होगा, पॉटी, positive motivation करेगा। वहीं पे अगर वो असंतुष्ट है तो negative motivation करेगा। बात किया जाए आपका आंतरिक और बाह्य में, आंतरिक में क्या होता है कि अगर अपने किसी न किसी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए वो कार्य करेगा, ठीक है, तो ऐसे motivation आपका क्या आता है, इंटरनल मीन्स कहने का मतलब है आंतरिक किया लिया जाता है। और बाह्य में क्या होता है आपका, अ, सही वेतन हो गया, अच्छा अधिकार हो गया और पुरस्कार हो गया, ठीक है, ये सब किसके अंतर्गत आते हैं, बाह्य motivation के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट टॉपिक की बात किया जाए प्रोत्साहन प्रणाली की आवश्यकता, मीन्स कहने का मतलब है कि यहाँ पे जो प्रोत्साहन प्रणाली की आवश्यकताएं कौन किस किस जगह पे होती हैं, मतलब कहने का मतलब है इनका क्यों अधिकार किया गया, ठीक है, इन्हें क्यों जनरेट किया गया, इनके बारे में हम देखेंगे। तो जैसा कि आप इस पहला टॉपिक आता है अच्छा वेतन प्राप्त करने के लिए, मीन्स कहने का मतलब जो प्रोत्साहन प्रणाली होती है उसकी आवश्यकता क्यों दी गई, अच्छा वेतन प्राप्त करने के लिए। नेक्स्ट बात किया जाए अच्छा वित्तीय प्रोत्साहन प्रणाली करने के लिए, मीन्स कहने का मतलब है अगर कोई भी श्रमिक एक महीने में अगर पंद्रह दिन आता है, ठीक है, तो उनकी पंद्रह दिन की ड्यूटी चलाई जाए और वहीं पे अगर तीस दिन अगर श्रमिक कोई भी हाजिर होता है तो उन्हें कुछ ना कुछ प्रोत्साहन के लिए भी चयनित किया जाए, ठीक है, तो इनके लिए भी यही प्रोत्साहन प्रणाली की आवश्यकताएं पड़ी। आगे बात किया जाए अवसर पहचानने के लिए, ठीक है, कि कौन व्यक्ति कितना कार्य कर रहा है, ठीक है, और किस टाइम पे वो व्यक्ति क्या कितनी सेलिंग कर रहा है, ठीक है, तो इनको अवसर पहचानने के लिए भी की आवश्यकताएं पड़ी। नेक्स्ट बात किया जाए मानवीय संबंध रखने के लिए भी किया गया, अच्छी अधिकारी कार्यकारी दशाओं के लिए भी किया गया। नेक्स्ट बात किया जाए कार्य की सुनिश्चितता के लिए और कार्य की संतुष्टता के लिए हम क्या किए, प्रोत्साहन प्रणाली की आवश्यकताएं पड़ी। I hope guys यहाँ पे आप लोग को जो इम्पोर्टेंस ऑफ motivation होता है और क्लासिफिकेशन ऑफ motivation होता है, इन दोनों टॉपिक के बारे में पूर्ण रूप से जानकारी मिल गई होगी। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।